डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। तो बच्चों, कई बार क्या होता है जीवन में इस तरह की परिस्थितियां आती है कि लोग अपने परेशानियों से परेशान होकर ऐसा सोचने लगते हैं कि अब मैं और अपने जीवन में कुछ नहीं कर पाऊंगा, अब तो बस ये ज़िंदगी ख़त्म हो गई, और वो ज़िंदगी से हार जाते हैं। निराशा उनके मन में घर कर जाती है और अगर एक बार किसी व्यक्ति के मन में निराशा घर कर जाए तो फिर वो जीवन में कुछ नहीं कर पाता। समय समय पर विद्वानों ने लोगों के मन में बैठी हुई निराशा को हटाने के लिए प्रेरणादायक कहानियाँ, प्रेरणादायक कविताएं लिखी है। उसी तरह का यह एक कविता है। तो आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। यह है Class 5 का हिंदी बुक और चैप्टर है 12। चैप्टर का नाम है कुछ काम करो। तो इसी तरह का एक पोयम है जो बहुत ही महान कवि मैथिली शरण गुप्त जी ने इस कविता को लिखा है। तो आइए हम लोग इसको पढ़ते हैं और इसको समझते हैं। नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो, यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समझो जिसमें यह व्यर्थ ना हो, कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो ना निराश करो मन को। तो यहाँ पे कवि मैथिली शरण गुप्त जी कहते हैं कि मनुष्य को कभी निराश नहीं होना चाहिए, कुछ ना कुछ काम करते रहना चाहिए। इस संसार में हमारा जन्म हुआ है, इसलिए ऐसा काम करना चाहिए जिससे संसार में नाम हो। मानव में जन्म लेना तभी सार्थक होगा जब अच्छे कर्म करेंगे। ईश्वर ने हमें मानव शरीर दिया है, इस शरीर का सदुपयोग करना चाहिए, अतः हमें कभी निराश नहीं होना चाहिए। संभलो की सुयोग ना चाय चला, कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला, समझो जग को ना निराश अपना, पथ आप प्रशस्त करो अपना, अखिलेश्वर है अवलंबन को, नर हो ना निराश करो मन को। आगे कवि कहते हैं कि मानव में जन्म लेना सौभाग्य की बात है, इसलिए हमें अच्छे काम करने का मौका मिला है। हमें समय रहते संभल जाना चाहिए, इस अच्छे मौके को गंवाना नहीं चाहिए। अच्छा उपाय कभी व्यर्थ नहीं जाता। इस संसार को निराश सपना नहीं समझना चाहिए, अपना रास्ता स्वयं ढूंढना चाहिए। ईश्वर हमारी सहायता के लिए सदैव तत्पर हैं, अतः हमें अच्छा काम करना चाहिए, मन को कभी निराश नहीं करना चाहिए। निज गौरव का नित्य ज्ञान रहे, हम भी कुछ हैं यह ध्यान रहे, सब जाए अभी पर सम्मान रहे, मरने पर गुंजित गान रहे, कुछ हो न तजो निज साधन को, नर हो ना निराश करो मन को। आगे कवि कहते हैं, अपनी प्रतिष्ठा हमें बचाए रखना है, इस संसार में हमारा भी मोल है, इस बात का सदैव ध्यान रखना है। चाहे सब कुछ समाप्त हो जाए पर मान सम्मान बचे रहना चाहिए, जिससे मरने के बाद भी इस संसार में हमारा नाम रहे। चाहे समस्या लाख हो, कभी हिम्मत ना हारो, मानव हो मन को निराश मत करो। इसके आगे यहाँ पे है, प्रभु ने तुमको कर दान किए, सब वांछित वस्तु विधान किए, तुम प्राप्त करो उनको ना अहो, फिर है किसका यह दोष कहो, समझो ना अभलय किसी धन को, नर हो ना निराश करो मन को।
कवि यहाँ पे कह रहे हैं, ईश्वर ने तुम्हें दो हाथ दिए हैं, तुम्हारे लिए ही मनचाही वस्तुओं का निर्माण किए हैं। तुम प्राप्त करो उन वस्तुओं को, यदि तुम उसे प्राप्त नहीं कर पा रहे तो फिर कहो दोष किसका है। कभी ऐसा मत समझो कि किसी वस्तु को प्राप्त नहीं किया जा सकता। मानव हो तुम, मन को निराश मत करो। और कविता के अंतिम भाग में यहाँ पे है, किस गौरव के तुम योग्य नहीं, कब कौन तुम्हें सुख भोग्य नहीं। जन हो तुम भी जगदीश्वर के, सब हैं जिसके अपने घर के, फिर दुर्लभ क्या उसको जन को, नर हो ना निराश करो मन को। कवि श्री मैथिली शरण गुप्त जी यहाँ पे कह रहे हैं कि कौन सा मान सम्मान तुम्हें प्राप्त नहीं हो सकता, कौन सा सुख तुम्हें प्राप्त नहीं हो सकता, तुम भी तो ईश्वर के बनाए मानव हो, सभी को तो ईश्वर ने बनाए हैं, फिर कैसे तुम्हारे लिए कुछ भी प्राप्त करना मुश्किल है। मानव हो तुम, मन को निराश मत करो। तो यह कविता हम लोगों के लिए एक मोटिवेशनल कविता है, जो किसी के मन में निराशा आ जाती है तो इस तरह की कविताओं को पढ़ने के बाद उसके मन में आशा का संचार होता है और फिर से वो अपने जीवन को आगे बढ़ाता है और वह एक उत्साहपूर्ण जीवन जीने लगता है। तो आइए देखते हैं इस पोयम में क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। आप यहाँ पे देख रहे हैं श्री मैथिली शरण गुप्त जी का नाम दिया हुआ है यहाँ पे, जो इस पोयम के पोएट हैं, कवि हैं। तो आइए देखते हैं क्या क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे नंबर वन में देख रहे हैं पढ़ें और समझें, यह शब्दार्थ दिया हुआ है। मैं पहले भी बतला चुका हूँ कि पोयम में थोड़े कठिन शब्द यूज किए जाते हैं तो उसको समझना थोड़ा मुश्किल होता है, इसीलिए इसमें शब्द के शब्दार्थ दिए रहते हैं। इसके बाद टू नंबर में विलोम शब्द दिया हुआ है, आप इसको पढ़कर याद कर लेंगे। एक बार याद करने से याद रहता नहीं है, लेकिन फिर भी जब आवश्यकता पड़ता है तो फिर आपको याद आ जाता है इस तरह से। और क्वेश्चन नंबर थ्री में इसकी वर्तनी शुद्ध करें। यहाँ पे ये जो शब्द लिखा हुआ है वो गलत लिखा हुआ है, इसको सही करना है, उसमें जो मात्रा लगा हुआ है कुछ इधर उधर करके दे दिया है। और क्वेश्चन नंबर फोर में सोचे और बतलाएं, इस चैप्टर का ये मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इन सब का आंसर बना के देता हूँ। यह है चैप्टर ट्वेल्व का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री में इनकी वर्तनी शुद्ध करें। यहाँ पे गलत वर्ड लिखा गया है जिसको यहाँ पे सही किया गया है। जैसे निराश का निराश इस तरह से लिखा जाएगा, व्यर्थ इस तरह से लिखा जाएगा। और क्वेश्चन नंबर फोर में सोचें और बताएं, मनुष्य होने के कारण निराश नहीं होना चाहिए, क्यों? मनुष्य अपनी मेहनत से सब कुछ पा सकता है, इसलिए मनुष्य को निराश नहीं होना चाहिए। मनुष्य का जन्म सार्थक कैसे होगा? अच्छे कर्मों से मनुष्य का जन्म सार्थक होगा। सुयोग पाकर क्या किया जाए? सुयोग पाकर इसका उपयोग करना चाहिए। मनुष्य का सहारा क्या है? मनुष्य का सहारा ईश्वर है। क्या परमात्मा ने मनुष्य को सारी चीज़ें सौंप दी है? हाँ। इस संसार में क्या ध्यान रखना है? इस संसार में अपना मोल तथा मान सम्मान का ध्यान रखना है।
मरने पर गुंजित गान रहे का क्या अर्थ है? मरने पर गुंजित गान रहे का अर्थ है मरने के बाद भी हमारा नाम रहे। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिल रहा है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।